कल दिनांक 25 अक्टूबर 2022 मंगलवार को भारत में सूर्य ग्रहण है। ऐसी मान्यता है कि राहु सूर्य को ग्रसता है। ग्रहण शब्द ही अपने आप में एक ऐसा शब्द है कि जिसके लिए हम सकारात्मक सोच, सुख, समृद्धि, आरोग्यता, इनका तो विचार दूर दूर तक कर ही नहीं सकते हैं। सूर्य ग्रहण हमारे जीवन को बहुत जबरदस्त प्रभावित करता है। आज मैं आपको जानकारी दूंगा कि कल कितनी बजे से कितने बजे तक यह ग्रहण भारत में रहेगा, सूतक काल कब होगा, हमें क्या करना चाहिए इस काल के अंदर और क्या नहीं करना चाहिए, इन सब की मैं जानकारी दूंगा। आपसे मैं केवल इतना ही कहना चाहूँगा कि यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया है मेरे चैनल को, आप सब्सक्राइब करें और आप चाहे सब्सक्राइब करें या ना करें, लेकिन ये जो इस प्रकार की अच्छी बातें हैं इन्हें आप पूरा अवश्य सुनें। हम अपने बिंदु पर आते हैं। 25 अक्टूबर 2022 मंगलवार दिन में दो बजकर उनतीस मिनट से यह ग्रहण ग्रहण अर्थात सूर्य ग्रहण भारत में प्रारंभ होगा। यह ग्रहण लगभग चार घंटे और तीन मिनट का बताया गया है और यही कारण है कि यह छः बजकर बत्तीस मिनट सायंकाल संपूर्ण हो जाएगा, अर्थात शुद्ध हो जाएगा। एक बात का आप अवश्य ध्यान रखें कि ग्रहण जब से प्रारंभ होता है उसके ठीक पहले के बारह घंटे, यानी कि ठीक बारह घंटे पहले सूतक लग जाता है। सूतक शब्द एक ऐसा शब्द है कि जिसमें हम किसी भी प्रकार का कोई भी पवित्र और मांगलिक कार्य नहीं कर सकते हैं। ग्रहण काल के दौरान, और यहाँ तक कि मैं तो यह कहूँगा कि सूतक लगने के बाद से यदि हम धैर्य रखें, केवल 12 और 4 16 घंटे का। तो ऐसी परिस्थिति में हमें इस दौरान भगवान की पूजा पाठ नहीं करना चाहिए। हमें पट बंद रखना चाहिए अपने मंदिरों के, घर हो चाहे कॉलोनी का मंदिर हो या बड़ा मंदिर कोई भी हो। हमें किसी भी प्रकार से कितना भी कोई बड़ा कार्य, नवीन कार्य क्यों ना हो, हमें यदि प्रारंभ करना है तो वह कार्य प्रारंभ नहीं करना चाहिए। हमें पका हुआ भोजन भी कदापि नहीं करना चाहिए। जल पीना भी निषेध माना गया है। यहाँ तक कि गर्भवती महिलाओं को यह ग्रहण किसी भी हाल में नहीं देखना चाहिए। नाखून काटना, कंघी करना ये भी वर्जित माना जाता है। ये तमाम जो बातें मैंने आपको बताई उसके पीछे साइंटिफिक लॉजिक है और वह वैज्ञानिक तर्क यह है कि इस दर दरमियान वातावरण में नकारात्मक ऊर्जा की अधिकता होती है और नकारात्मक ऊर्जा किसी तरह से हमारे शरीर में जल के द्वारा, भोजन के द्वारा ना प्रवेश कर जाए, हमारे विचार अपवित्र ना हो जाए, हम रोगी ना हो जाए। यही कारण है कि हम इस काल में अर्थात सूतक काल और गहते हुए ग्रहण काल में हमें इन कार्यों को कदापि कदापि नहीं करना चाहिए। लेकिन यहाँ मैं आपको एक बात की जानकारी दे दूँ कि अगर छोटा बच्चा है जो कि भोजन के बिना नहीं रह सकता है, वृद्ध व्यक्ति है जिसे समय-समय पर दवा भी देनी पड़ती है और कुछ खिलाना पिलाना भी पड़ता है, या कोई हॉस्पिटलाइज है, मरीज है, बीमार है, रोगी है और उसे समय-समय पर आपको फल, फ्रूट, भोजन, दवा दारू आदि देनी होती है, तो उनके लिए ऐसा विधान है कि उनके नित्य क्रम वैसे ही रहेंगे जैसे आम, आम दिनों में रहते हैं। इस तरह से हमें एक बात और ध्यान में रखनी चाहिए कि सूतक काल में और ग्रहण काल में हमारी प्रत्येक चीज़ों के ऊपर नकारात्मकता, नेगेटिव एनर्जी अपनी वेव्स, अपनी किरणें छोड़ती है और इन किरणों के प्रभाव से हमारी जो खाने पीने की वस्तुएं हैं वे दूषित हो जाती है और हमें वे परेशान कर सकती है भविष्य में। इससे बचने के लिए हमारे शास्त्रों में उल्लेख है कि आप सूतक काल लगने के पहले, यानी कि ग्रहण प्रारंभ होने के 12 घंटे से भी पूर्व डाब, एक घास का नाम है डाब या जिसे कुश भी कहते हैं, आप वो मंदिर से ला सकते हैं, किसी बगीचे में से या किसान से जो जानता है कि यह डाब है, किसी पंडित जी से कह दे, वो लाकर आपको दे देंगे। आप डाब जो घास है उसके छोटे-छोटे टुकड़े कर ले और जैसे पानी का होज है, मटकी है और आटे का कनस्तर है, मिर्ची मसाले है, इन अनाज की कोठी है, इन सब में उसको डाल दे। ध्यान रहे कि जैसे पानी के होज में, मटकों में इतना बड़ा डाले डाब का टुकड़ा कि उसे आसानी से ग्रहण पूरा होने के बाद में, ग्रहण शुद्ध होने के बाद में आप सरलता से उसे निकाल सके। अब हमें सूर्य ग्रहण काल में क्या करना चाहिए, इसकी भी थोड़ी सी मैं आपको जानकारी देना पसंद करूंगा। यदि आप धार्मिक विचारों के हैं, यदि आप जप तप करने में संकोच नहीं रखते हैं, तो ग्रहण प्रारंभ होने के पहले आपको स्नान करना चाहिए। स्नान करने के बाद आपको जप करना चाहिए। कोई भी मंत्र, आप माँ गायत्री के मंत्र का जप कर सकते हैं, सूर्य नारायण भगवान के मंत्र का जप कर सकते हैं, आप महामृत्युंजय मंत्र का जप कर सकते हैं, ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जप कर सकते हैं, माँ सरस्वती के बीज मंत्र ऐम का जप कर सकते हैं। आप कोई भी मंत्र का जप करें और कीर्तन आदि करे। इसके अलावा आपको यदि पितरों को संतुष्ट करना है तो ग्रहण काल की अवधि में आप तर्पण करें। एक बात जो कि बहुत महत्व रखती है हम लोगों के लिए और जो स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी में बच्चे हमारे पढ़ते हैं उनके लिए, कि आप ग्रहण काल के दौरान अनार की कलम से या चांदी की जो कलम या छड़ी होती है उससे शहद में उसे डुबोकर आप बच्चे की जीभ पर उसे उत्तरमुखी नॉर्थ फेसिंग करें और आप उस पर ऐम अ आ इ ई उ ऊ ए ऐ ऐ पर बिंदी लगाए, ऐम ऐसा विचार करके लगाए कि माँ सरस्वती उन उनकी जिह्वा पर बैठ रही है। आप माचिस की तीली का जो पीछे वाला बिना रोगन वाला हिस्सा होता है उससे भी लगा सकते हैं या अनार की कलम से, चांदी की कलम से लगा सकते हैं। आप यदि कुछ भी अवेलेबल नहीं है तो अंगुली पर आप शहद लेकर यह कल्पना कीजिए कि आपने उसकी जीभ पर ऐम लिख दिया है। ना केवल बच्चों के बल्कि परिवार में सभी सदस्य, चाहे स्त्री हो पुरुष हो, लड़का हो लड़की हो, बहू हो, कोई भी हो, सबकी जिह्वा पर आप ऐम लिखिए। नतीजा ये हो, होता है कि ग्रहण काल में लिखा हुआ ये एक अक्षर मंत्र पूरे जीवन भर उस बच्चे को, उस व्यक्ति को ज्ञान, बुद्धि, विवेक, वाक चतुरता आदि आदि के अंदर उसे वह कुशल बना देता है। किसी का वह बुद्धि और ज्ञान की दृष्टि से मोहताज नहीं रहता है। ये बात यदि अगर आप ग्रहण काल में करते हैं, मैं मान कर चलता हूँ कि यह बड़ी उत्तम बात होगी। इसके अलावा ग्रहण शुद्ध होने के बाद आप पूरे घर की साफ सफाई करें और उसके बाद ही आप अपने घर के मंदिर में पूजा पाठ का विधान रखें। नहा धोकर स्नान करके ही पुनः पूजा पाठ करनी चाहिए। परिंडे का जल बदल देना चाहिए और आप परिवर्तित जो जल है, शुद्ध जल है, उसे ही आप बाद में काम में ले। रसोई में भी ग्रहण शुद्ध होने के बाद में ही जाए। यदि ग्रहण शुद्ध होने के बाद आप किसी योग्य पात्र को दान करते हैं, जैसे डाकोत आ जाता है या कोई भूखा भिखारी आता है, आप दान करते हैं, तो ग्रहण के पश्चात दान करने का भी बड़ा महत्व है, बहुत पुण्य मिलता है। मुझे उम्मीद है कि सूर्य ग्रहण से संबंधित आपको ये तमाम बातें समझ में आ गई होगी। आप लास्ट में यह मैं बताना चाहूँगा आपको कि आप खुली नंगी आंखों से सूर्य ग्रहण, जिस समय ग्रहण काल हो उस समय सूर्य ग्रहण को ना देखे, गहते हुए ग्रहण को ना देखे। मान्यता ऐसी है कि हमारे ऊपर बेहद सर्वाधिक बुरी किरणें असर करती है, आंखों की ज्योति पर, हमारी बुद्धि विवेक पर, हमारे मन मस्तिष्क पर, सब जगह उसका बुरा प्रभाव पड़ता है। इसलिए कदापि हमें नंगी आंखों से सूर्य ग्रहण को गहते हुए, यानी कि जो चार घंटे तीन मिनट का समय आपको मैंने बताया है, उस दरमियान नहीं देखना है। जय श्री कृष्णा।